दरगारोबते अन्हीं नाजीन इस वक्त ऍिल्षक्त हम चुनार में पढ़ती बनारस में आप दोगान उन करण थे क आसले में भी आपको भी आरदे मेरी औरेडी पैद में पैसे ही वीडियो है इस तो अब आप Remoosh देख सकते हैं कितना खूपसूरत यहां पर मजज़ा रहें कितना अच्छा लोकेसान है वगल में कि आप यह तो वहां पर गंगा नदी है यहां बेल का फेल भी लगा हुआ है कि पूरा सा बेल का पेल है यहां पर और सुबा का टाइम ताम रूप निकलते हैं और चले आएँ दर्गा है यह बनारस से 30 km बनारस वारानसी स्टेशन से 30 km दूर पड़ती है तो यहां पे 30 km टोटल लगता है आने के लिए तो किसी को बुझे चुनार दर्गा पे तो डारेक्ट लेकर आ जाएगा और जो यहाँ पे है तो पासिम साथ सुलेमानी रहने किस्टा एकश्टा है जैसे अगर कोई यहां पे बेजुरमती करता है तो उसको यहां पे एक बर्वे पहले रहती तो वो काड़ लेती ती और बहुत ही समझ लो यहां पे आते हैं लोग अच्छे से रहते हैं और कहीं भी अल्लाव के वली के दरवार में जाएंगे, तो अदब और एइतराम करना बहुत ज़रूरी है, तो यह अगर आपने अदब और एइतराम में कुछ पॉताही थी तो आपको इसकी सजा भी मिल सकती है, तो हम लोग आते हैं बहुत ही इतराम से और बहुत ही अच्छे से जो भी करना है जारत वो गएर हम लोग करते हैं और अच्छ करते हैं अच्छ को अच्छ को आधा इससे बिता है जर्शी उतले में रास्ता है जल सी उतला पर इंगा स्सक्राइब पहुत ठंदग रेखिए। यह पूरे तो पत्थर का बना हुआ है। इतना ठंद रहता है, कितनी लिदुपये। लेकिन यहां पे जो हच बहुत ही ठंदग रेखिए। और पहुत ही अच्छा लगता है। तूरों को लुकता है। थे जाते जाते हैं यहां से और उपासे ही अर्वार कासिम साथ सुलीमाने रह्मतिल्ह दाले के साभजादे का रोजा है, वहां पे तीर लोग आए और आप देख सकी रास्ता रहना होगा है, और ये पर्थर की स्वेडिये पुरा पर्थर काई समझ्जो करना होगा रहा है चलिए हम गुलामान एहमद रजा है हर कोई भी हमसे जीता नहीं है